एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 10th SST का Geography बुक से chapter number 2 forest and wildlife resources. ठीक है, सबसे पहले Introduction पार्ट में आ जाते हैं। देखिए लिखा है कि हम जो ये प्लानेट है, कौन सा प्लानेट है? अर्थ, उसको हम लोग क्या कर रहे हैं? शेयर कर रहे हैं बाकी और millions of other living beings के साथ। आप ये मत सोचिएगा कि आप इस अर्थ पर रह के एहसान कर रहे हैं, ठीक है। हम जो है इस प्लानेट पर रह के क्या कर रहे हैं? शेयर कर रहे हैं बाकी अदर लिविंग बींग्स के साथ। जितना हक हमारा इस प्लानेट पे है उतना ही हक बाकी इन लिविंग बींग्स का भी है, भले ही वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो, बैक्टीरिया हो, लाइकन्स हो, बनियन ट्री, एलिफेंट, जो भी ऑर्गेनिज्म है, इन सब का बराबर हक है इस प्लानेट पे, समझे। तो हम इस प्लानेट में क्या कर रहे हैं, मतलब रह रहे हैं, मतलब शेयर कर रहे हैं इन सब ऑर्गेनिजम्स के साथ, समझे। चलिए, तो ये जो अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स है अर्थ पे, इन अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स को ही क्या बोलते हैं? Biodiversity बोलते हैं। Biodiversity का डेफिनेशन यहाँ पे थोड़ा डिटेल में लिखा हुआ है, पहले इसको पढ़ते हैं। देखिए, Biodiversity इस वर्ड को अगर ब्रेक किया जाए तो इसका फुल फॉर्म होगा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है। ये होता है is immensely rich in wildlife and cultivated species. जितने भी एनिमल्स है, अलग-अलग टाइप के एनिमल्स और जितने भी प्लांट्स है, अलग-अलग टाइप के प्लांट्स, इन सबको क्या बोला जाता है? मिला के Biodiversity बोलते हैं। डाइवर्स इन फॉर्म होते हैं, सबका स्ट्रक्चर अलग-अलग होता है, सबका फंक्शन भी अलग-अलग होता है, लेकिन ये सभी जो अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स है, ये सभी आपस में क्लोजली इंटीग्रेटेड है। ये इंटीग्रेटेड वर्ड को आप याद कर लीजिए, ये बहुत बार आपसे रिपीट होगा। इंटीग्रेटेड का मतलब होता है जुड़ा हुआ होना, ठीक है। तो सभी ऑर्गेनिजम्स आपस में जुड़े हुए हैं, एक सिस्टम बनाए हुए हैं, मतलब इकोसिस्टम बनाए हुए हैं through multiple network of interdependencies. एक ऑर्गेनिज्म जो है वो और भी बाकी दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट है, ठीक है। तो ऐसे सिस्टम, मतलब ऐसे जो अलग-अलग, अ, ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं उन्हीं को क्या बोला जाता है? Biodiversity. तो Biodiversity का डेफिनेशन आप चाहे तो ये तैयार कर सकते हैं, नहीं तो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म आप ये भी तैयार कर सकते हैं। देखिए, इसको याद करना आपके लिए ईजी पड़ेगा। इसमें लिखा है कि it is the number and variety of organisms found within a specified geographic region. कितने टाइप के ऑर्गेनिजम्स और कितने वैरायटी के ऑर्गेनिजम्स किसी रीजन में पाए जाते हैं, उतने उसी वैरायटी को क्या बोला जाता है? Biodiversity बोला जाता है, ठीक है। It refers to the varieties of plants, animals and micro organisms, the genes they contain and the ecosystem they form. कितने टाइप के प्लांट्स है, कितने टाइप के एनिमल्स है, कितने टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, उनके अंदर जो जीन है, ठीक है, जो मतलब उनका डीएनए कैसा है, तो वो चीज़, फिर वो कैसा इकोसिस्टम फॉर्म करते हैं, ये इकोसिस्टम अभी समझेंगे। इन सब चीज़ों को मिला के क्या कहा जाता है, इनका वैरायटी को कहा जाता है Biodiversity, ठीक है। चलिए, अब आगे देखते हैं, तो Biodiversity का डेफिनेशन आप, आपका मर्जी है, आप ये भी तैयार कर सकते हैं, नहीं तो आप ये भी तैयार कर सकते हैं, ये भी एनसीईआरटी का ही डेफिनेशन है। चलिए अब एक अगला वर्ड है यहाँ पे, यहाँ पे अभी हम देखे थे एक टर्म इकोसिस्टम। अब आप इसको इकोसिस्टम बोल लीजिए या फिर आप इसका इसको, इसको एक्सपैंड भी कर सकते हैं। इकोसिस्टम का फुल फॉर्म होता है इकोलॉजिकल सिस्टम, ठीक Biodiversity की तरह। आपने देखा था कि Biodiversity जो है इसका फुल फॉर्म क्या है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, है कि नहीं। उसी तरीके से इकोसिस्टम का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा, इको से बन गया इकोलॉजिकल और सिस्टम वर्ड यही रहा, समझे। तो इसका मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग होता है कि it consist of all the organisms and the physical environment with which they interact. मतलब मान लीजिए ये एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल एरिया है, कोई एक रीजन है, यहाँ पे, यहाँ पे जितने भी टाइप के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, ये जितने भी टाइप के ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं इसको क्या बोलते हैं, Biodiversity, ठीक है। प्लस जो फिजिकल इन्वायरमेंट है यहाँ पे, जैसे कि ये हवा हो गया, वाटर हो गया, सनलाइट हो गया, लैंड हो गया, ठीक है, जो मिनरल्स हो गया, जो भी फिजिकल इन्वायरमेंट है, मतलब बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर्स जो आपस में इंटरैक्ट करते हैं किसी भी ज्योग्राफिकल रीजन में, रीजन में, तो ये पूरा सिस्टम को क्या कहा जाता है, इकोलॉजिकल सिस्टम या फिर शॉर्ट में इकोसिस्टम। बात अगर को समझ रहे हैं? चलिए, तो दो वर्ड आपका क्लियर हो गया, एक है, अ, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी और दूसरा है इकोसिस्टम। अब आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। देखिए लिखा है कि we humans along with all living organisms form a complex web of ecological system. समझ रहे इकोलॉजिकल सिस्टम अभी समझाए, in which we are only a part and very much dependent on this system for our own existence. तो हम ह्यूमन बींग्स बाकी ऑर्गेनिज्म के साथ एक क्या कर रहे हैं, इकोलॉजिकल सिस्टम बना रहे हैं जिसमें हम एक सिर्फ पार्ट है, समझ रहे हैं। हम स्टार्टिंग में ही बोले थे कि हम इस प्लानट पर रह के कोई एहसान नहीं कर रहे, हम बस इस प्लानट को शेयर कर रहे हैं बाकी मिलियंस ऑफ ऑर्गेनिजम्स के साथ में, ठीक है। हम इस इकोलॉजिकल सिस्टम में क्या है, डिपेंडेंट है हम अपने एग्जिस्टेंस के लिए। अब कैसे डिपेंडेंट है, चलिए इसको समझते हैं। अब यहीं पे हमें देखने को मिल जाएगा कि इस Biodiversity का क्या importance है। देखिए तीन चीज़ें, फॉर एग्जाम्पल एक हो गया प्लांट्स, दूसरा हो गया एनिमल्स और तीसरा हो गया माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। ये तीनों तीन काम करते हैं। ये तीनों क्या करते हैं, रिक्रिएट करते हैं। सबसे पहला नंबर वन, the qual-, the quality of air we breathe. ये जो प्लांट है ये एयर को प्यूरिफाई करते हैं, ठीक है। फिर ये जो एनिमल्स है और जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स में है ये क्या करते हैं, द वाटर वी ड्रिंक, पानी को साफ करते हैं। माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है और एनिमल जो है ये सब मिलके क्या करते हैं, सॉइल को रिक्रिएट करते हैं, ठीक है।
That produces our food without which we can not survive. और ये सॉइल से ही हमारा खाना प्रोड्यूस होता है, समझे कि नहीं। तो ये जो प्लांट्स, एनिमल्स और, और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पे, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है हम इस पे क्या है, डिपेंडेंट है, समझे। अगर ये प्लांट, अलग अलग टाइप के प्लांट, अलग अलग टाइप के एनिमल्स, अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स अगर नहीं रहे तो हमारा सर्वाइवल भी मुश्किल हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंस है Biodiversity का, समझे कि नहीं। और देखिए, और आगे और भी इंपॉर्टेंस बताया गया है। अगला इंपॉर्टेंस है कि forest play a key role in the ecological system as these are also the primary producers on which all other living beings depend. ये जो Forest है ये सबसे यहाँ पे मेन रोल परफॉर्म करता है, क्योंकि Forest जो है या फिर कोई भी ग्रीन प्लांट हो गया, ये क्या होता है, प्राइमरी प्रोड्यूसर होता है। सबसे पहले खाना यही सनलाइट से कैप्चर करता है, सनलाइट को कैप्चर करके फूड बनाता है, तभी जो बाकी ऑर्गेनिजम्स है वो अपना एनर्जी डिराइव करते हैं उससे, समझे। तो ये इंपॉर्टेंस है यहाँ पे Biodiversity का, समझे कि नहीं समझे। तो इस टॉपिक के ऊपर बहुत एक फेमस क्वेश्चन बनता है, आपसे पूछेंगे कि what is Biodiversity, डेफिनेशन लिखना है तो आपका मर्जी है, आप ये हाई फाई डेफिनेशन भी लिख सकते हैं या फिर ये सिंपल वाला डेफिनेशन भी लिख सकते हैं। फिर इसी क्वेश्चन में ऐड करेंगे कि why is biodiversity important for human lives, biodiversity का इंपॉर्टेंस क्या है, तो आप यहाँ से यहाँ तक लिख के समझा देंगे, समझे। चलिए इसके बाद आ जाते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है हमारा flora and fauna in India. अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनको Flora Fauna का मीनिंग ही पता नहीं होगा। तो Flora इसमें एल है, एल से समझ जाइए इसका मतलब है प्लांट, प्लांट में भी एल है। और Fauna इसमें ए है, ए से समझ जाइए एनिमल, ठीक है। तो India में कैसे प्लांट और कैसे एनिमल्स पाए जाते हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो लिखा है कि अगर हम अपने आसपास देखें तो हम ये पाएंगे कि कुछ ऐसे एनिमल्स और प्लांट्स हैं जो कि यूनिक है हमारे एरिया में, मतलब वो सिर्फ हमारे एरिया में ही पाए जाते हैं। इनफैक्ट India एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे वर्ल्ड रिचेस्ट मतलब बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी देखने को मिला जाता है। India में जितना अलग अलग टाइप का प्लांट्स और एनिमल्स पाया जाता है वो शायद ही कोई ऐसा कंट्री होगा जहाँ पे इतना मिलता होगा, ठीक है। और भी बहुत बहुत सारा प्लांट्स और एनिमल्स ऐसा स्पीसीज है India में जो अभी डिस्कवर ही नहीं हुए हैं, समझे। तो आप India में कैसा Forest और Wildlife Resources है इसके बारे में आप पहले के क्लासेस में पढ़ चुके हैं, तो उस टॉपिक में हम अभी नहीं जाएंगे। बस इतना ही समझ के रखिए कि India में बहुत ज़्यादा Biodiversity देखने को मिलता है, ठीक है। और ये जो इतना ज़्यादा Biodiversity है, यानी ये जो इतना ज़्यादा Flora और Fauna जो डाइवर्स वे में पाया जाता है, ये हमारे डेली लाइफ के साथ इतना क्लोजली इंटीग्रेटेड है। इंटीग्रेटेड वर्ड याद है, मतलब इतना क्लोजली हमारे लाइफ के साथ जुड़े हुए हैं कि हम इन Flora और Fauna को फॉर ग्रांटेड ले लिए हैं। मतलब हम ये सोच के बैठ चुके हैं कि ये Flora और Fauna यानी प्लांट और एनिमल हमारे लिए हमेशा अवेलेबल रहेगा। लेकिन आज के डेट में ये जो रिसोर्सेस है Forest और वाइल्ड लाइफ जो रिसोर्सेज है ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में है due to insensitivity to our environment. हम लोग काफ़ी इनसेंसिटिव हो चुके हैं, हम एकदम ही नहीं सोच रहे इनके बारे में कि ये ये रिसोर्सेज भी कभी ख़त्म हो सकते हैं, ठीक है, जिस वजह से इनका depletion शुरू हो चुका है, यानी ये लोग क्या है, ग्रेट स्ट्रेस में है। चलिए, तो ये बात यहाँ पे लिखा हुआ है। आगे देखिए, अब यहाँ पे आप दो तीन चीज़ नोटिस करेंगे, Forest बोला जाए या फिर Flora बोला जाए, ठीक है, तो इसको आप एक ही चीज़ मान के चलिएगा। फिर Wildlife Resources यानी एनिमल्स यानी Fauna, ठीक है, एक ही चीज़ है। चलिए, ये तीनों वर्ड आपस में चेंज हो होकर चैप्टर में यूज़ होते जाएंगे। आगे देखिए, टॉपिक है conservation of forest and wildlife in India, ठीक है। याद है आपको हम स्टार्टिंग में क्या बताए थे, इस टॉपिक में हमें दो चीज़ पढ़ना है। सबसे पहला कि वाई कंजर्वेशन क्यों ज़रूरी है, क्यों करें कंजर्वेशन, और दूसरा कंजर्वेशन करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं। ये दो चीज़ हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए, आज के टाइम पे हमें पता है कि जो वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन है, एनिमल्स हो गए और Forest, इन दोनों का काफ़ी रैपिड डिक्लाइन हो रहा है, ठीक है, जिस वजह से कंजर्वेशन करना क्या हो गया है, इसेंशियल हो गया है, ठीक है। ये तो एक रीज़न है ही, इसके साथ साथ और भी रीज़न है। देखिए, एक क्वेश्चन यहाँ पर अराइज किया गया है कि why do we need to conserve our forest and wildlife. तो देखिए, कंजर्वेशन से दो चीज़ यहाँ, दो चीज़ों में फ़ायदा पहुँचता है। एक होता है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी और एक होता है जेनेटिक डाइवर्सिटी। इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी समझते हैं, इकोसिस्टम जैसा ही टर्म है ये, तो इसको प्रिजर्व करने में हेल्प मिलता है कंजर्वेशन से। और दूसरा होता है जेनेटिक डाइवर्सिटी, जितने भी अलग अलग टाइप के ऑर्गेनिजम्स है, ये Biodiversity जैसा ही टर्म हो गया, इसको भी प्रिजर्व करने में हेल्प मिलता है, ठीक है। देखिए, एक बार पढ़ के देखते हैं, लिखा है कि conservation preserve ecological diversity and our life support system, जैसे कि वाटर, एयर, सॉइल। अगर हम कंजर्वेशन करेंगे तो इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी प्रिजर्व तो रहेगा ही, और साथ ही साथ जो हमारा लाइफ सपोर्ट सिस्टम है, वाटर, एयर, सॉइल, ये सब भी मेंटेन रहेंगे कंजर्वेशन से, ठीक है। साथ ही साथ कंजर्वेशन से जेनेटिक डाइवर्सिटी भी प्रिजर्व रहता है, ठीक है, प्लांट और एनिमल का, for better growth of species और ब्रीडिंग। समझ गए, जितना अलग अलग टाइप का ऑर्गेनिज्म रहेगा उतना अलग अलग टाइप का मतलब स्पीसीज रहेगा और ये लोग ब्रीड कर पाएंगे अर्थ पे। तो वही बात यहाँ पे लिखा है। तो ये दो चीज़ आप याद कर लेंगे कि कंजर्वेशन दो चीज़ों को प्रिजर्व करता है, ठीक है, एक है इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी और दूसरा है जेनेटिक डाइवर्सिटी। समझे कि नहीं? इसको एक एग्जाम्पल से समझिए। देखिए, लिखा है कि एग्रीकल्चर में आज के डेट में भी हम किस पे डिपेंडेंट है, ट्रेडिशनल क्रॉप वैरायटीज़ पे डिपेंडेंट है। मतलब अगर हम इन्हें कंजर्व नहीं करेंगे तो ये जो डाइवर्सिटी है ये यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फिर फिशरीज़, फिशरीज़ भी क्या है, हेविली डिपेंडेंट है on the maintenance of aquatic biodiversity. अगर ये एक्वेटिक Biodiversity मेंटेन रहेगा तभी हम फिशरीज़ का मज़ा ले पाएंगे। तो इसको मेंटेन रख, रखने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें कंजर्वेशन करना पड़ेगा। बात अगर आई समझे कि नहीं?
तो एक सवाल का जवाब आपको मिल गया कि कंजर्वेशन करना क्यों ज़रूरी है, समझे? दो चीज़ों को ये प्रिजर्व करता है, इकोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जेनेटिक डाइवर्सिटी, और इसको आप एक एग्जाम्पल से समझा देंगे, ठीक है। दो एग्जाम्पल से, एक एग्जाम्पल ये है एग्रीकल्चर वाला, दूसरा एग्जाम्पल ये है फिशरीज वाला। इतना क्लियर है? चलिए फिर आगे मूव करते हैं। अब देखते हैं गवर्नमेंट ने क्या क्या किया। तो यही सबको देखते हुए इंडियन गवर्नमेंट ने एक एक्ट इंप्लीमेंट किया जिसको बोलते हैं the Indian wildlife protection act. इसको इम्प्लीमेंट किया कब? 1972 में। वेरी इंपॉर्टेंट, ये ईयर भी आप याद रखेंगे, एग्जाम में पूछा जाता है कि ये एक्ट कब इम्प्लीमेंट हुआ था, ठीक है। इस एक्ट में क्या क्या चीज़ बोला गया, तो देखिए इसमें कई सारे प्रावधान थे, प्रोविजंस थे, जिसके तहत हैबिटेट्स को प्रोटेक्ट करने का बात बोला गया। हैबिटेट समझती है, समझते ही है, मतलब ऐसा प्लेस जहाँ पे कोई एक स्पेशल ऑर्गेनिज्म या फिर लाइफ पाया जाता हो। फिर इसके तहत और भी कई सारे स्टेप्स लिए गए। पहला, an all India list of protected species was also published. जो भी प्रोटेक्टेड स्पीसीज है उसका एक लिस्ट पब्लिश किया गया, पहला काम। इसका जो मेन एम यानी जो थ्रस्ट था वो क्या था, was towards protecting the remaining population of certain endangered species by banning hunting, giving legal protection to their habitat and restricting trade in wildlife. जो भी बचा हुआ पॉपुलेशन है इंडेंजर्ड स्पीसीज का, ठीक है, उसको प्रोटेक्ट करना था इसका मेन एम, ठीक है। प्रोटेक्ट कैसे करेंगे, तो सबसे पहला यहाँ पे हंटिंग बैन कर दिया गया, ठीक है, इन सब स्पीसीज़ का, इंडेंजर्ड स्पीसीज़ का, ठीक है। दूसरा, उनका हैबिटेट को लीगल प्रोटेक्शन दिया गया, ठीक है, कि कोई जंगल का कटाई नहीं करेगा, कोई वहाँ पे घर नहीं बनाएगा, ठीक है। उसके अलावा restricting trade in wildlife, कोई एनिमल्स का ट्रेड नहीं करेगा, मतलब एनिमल्स का, एनिमल्स को किल करके उनका स्किन से कोई प्रोडक्ट बनाया जाता है या फिर बोन से कोई मेडिसिन, मेडिसिन बनाया जाता है, तो इन सब के लिए ट्रेड करना को रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया, मतलब कम कर दिया गया, ठीक है। और देखिए क्या क्या किया गया। तो subsequently, subsequently central and many state government establish national park और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। तो बहुत सारे नेशनल पार्क और wild life sanctuary central government ने भी और कई सारे स्टेट गवर्नमेंट ने भी ये सब इस्टेब्लिश किए, ठीक है। The central government also announce several projects for protecting specific animals which were gravely threatened. कई सारे ऐसे एनिमल्स थे जो जिन पे काफ़ी सीरियस खतरा मंडरा रहा था, तो उनको प्रोटेक्ट करने के लिए कई सारे प्रोजेक्ट्स अनाउंस किए। कौन से कौन से एनिमल्स हैं जिन पे बहुत ज़्यादा खतरा मंडरा रहा था? सबसे पहला है द टाइगर. इसके लिए टाइगर को बचाने के लिए एक प्रोजेक्ट है जिसको बोलते हैं Project Tiger, इसको लॉन्च किया गया। अभी स्टडी करेंगे थोड़ी देर में। टाइगर है, फिर वन हॉर्न्ड राइनोसोरस है, द कश्मीर स्टैग है, hangul, three types of crocodile, एक हो गया फ्रेश वाटर क्रोकोडाइल, दूसरा हो गया सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल और तीसरा हो गया घड़ियाल। तो इन क्रोकोडाइल को मतलब इनके ऊपर काफ़ी ग्रेव थ्रेटन्ड, ये लोग काफ़ी, इनके ऊपर काफ़ी खतरा मंडरा रहा है। एशियाटिक लायन हो गया और अदर्स, ठीक है।
और मोस्ट रिसेंटली जो इंडियन एलिफेंट हो गया, black buck, the great Indian bustard, snow leopard, इनको भी फुल या फिर पार्शियल लीगल प्रोटेक्शन दिया गया है against hunting and trade throughout India. बोला गया है कि इन सब एनिमल्स का कोई हंटिंग नहीं करेगा, कोई ट्रेड भी नहीं करेगा, ठीक है, या फिर करेगा भी तो मतलब थोड़ा सा पार्शियल। तो कोई कोई एनिमल्स को फुल प्रोटेक्शन, किसी किसी को पार्शियल प्रोटेक्शन दिया गया है, ठीक है। तो ये सब कुछ प्रोविजंस है, अ, Indian wildlife protection act के, समझे कि नहीं। इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है, दो टाइप का क्वेश्चन बनेगा। एक तो आपसे क्वेश्चन पूछेंगे कि describe the steps taken by the government to protect the species from becoming extinct. Species को प्रोटेक्ट करने के लिए गवर्नमेंट ने क्या क्या स्टेप्स लिया, तो यही आंसर देना है, ठीक है। इसी एक्ट के बारे में लिख देना है, जो जो प्रोविजंस था यहाँ पे ये सब लिख देना है, ठीक है। फिर इसके अलावा एक क्वेश्चन इस तरीके से पूछ सकते हैं कि when was the Indian wildlife protection act implemented, कब इसको इम्प्लीमेंट किया गया, तो आप लिखेंगे 1972। डिस्क्राइब इट्स मेन ऑब्जेक्टिव्स, तो क्या क्या ऑब्जेक्टिव्स है, तो मार्क्स के ऊपर डिपेंड करेगा, आप ये सब बात पूरा लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब थोड़ा देख लेते हैं Project Tiger में क्या लिखा हुआ है। टाइगर हमें पता है एक one of the key species है जो कि Forest में पाया जाता है। 1973 में अथॉरिटी ने ये रियलाइज़ किया कि टाइगर पॉपुलेशन जो है वो काफ़ी कम गया है, ठीक है, कम गया है। कम गया के लिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा वर्ड यूज़ किया गया है, ड्विंडल्ड। इसको आप याद कर लेंगे, अपने वोकेबलरी में ऐड कर लीजिए इसको। पहले टाइगर पॉपुलेशन कहाँ 55,000 तक हुआ करता था, अब ये रिड्यूस होकर देखिए बहुत कम हो गया है। तो ऐसा क्या-क्या चीज़ है जिससे टाइगर पॉपुलेशन को खतरा पहुँचता है, नुकसान पहुँचता है, तो बहुत सारा है, जैसे कि पोचिंग हो गया फॉर ट्रेड। पोचिंग और हंटिंग में डिफरेंस समझते हैं ना। हंटिंग में हम एनिमल्स को किल करते हैं खाने के लिए या फिर फन के लिए या फिर कोई और काम के लिए, लेकिन पोचिंग में भी हम लोग हंटिंग ही करते हैं, लेकिन यहाँ पे मेन मकसद होता है कि हम लोग वहाँ पे कुछ पैसा मॉनिटरी गेन करना चाहते हैं, ठीक है। हम वो एनिमल को क्या तो बेच देते हैं या फिर उनका स्किन या फिर, आ, जो बोन्स है उसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो पोचिंग से टाइगर पॉपुलेशन को खतरा पहुँच रहा है। फिर श्रिंकिंग हैबिटेट, रहने का प्लेस, जंगल का कटाई हो रहा है तो टाइगर पॉपुलेशन इससे भी रिड्यूस हो रहा है। Depletion of prey base species, tiger जिनको खाते हैं उनका प्रे, उनका पॉपुलेशन ही कम रहा है तो टाइगर का पॉपुलेशन भी कमेगा, ठीक है। खाना कमेगा तो जाहिर सा बात है इनका पॉपुलेशन भी रिड्यूस होगा। फिर growing human population, human population तो बहुत ही अच्छा मतलब सीरियस खतरा है ये, ठीक है, क्योंकि इससे कारण जंगल से कटाई होता है और मतलब इनका हैबिटेट रिड्यूस हो रहा है और एनिमल्स खुद भी इसको किल कर देते हैं। तो ये सब कुछ थ्रेट्स हैं जो टाइगर को फेस करना पड़ रहा है। देखिए लिखा है कि the trade of tiger skins and the use of their bone in traditional medicine specially in Asian countries left the tiger population on the verge of extinction.
टाइगर का जो बोन हो गया और स्किन हो गया, इसको ट्रेडिशनल मेडिसिन में को बनाने में यूज़ किया जाता है, खासकर से एशियन कंट्री में, जिस वजह से जो टाइगर पॉपुलेशन है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम गया है, वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन, विलुप्त होने के कगार पे है, ठीक है। और फिर यहाँ पे दो कंट्री ऐसे हैं, पहला है India और दूसरा है नेपाल। ये दो कंट्री ऐसे हैं जहाँ पे टू थर्ड टाइगर पॉपुलेशन पाया जाता है पूरे वर्ल्ड का, ठीक है। तो इसीलिए ये दो नेशन जो है has become prime target for poaching और इलीगल ट्रेडिंग। पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग के लिए ये दो कंट्री को काफ़ी ज़्यादा टारगेट किया जा रहा है टाइगर को मतलब किल करने के लिए, ठीक है। तो इसके ऊपर भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपसे पूछेंगे कि कौन से वो दो कंट्री है जो प्राइम टारगेट है टाइगर का पोचिंग और इलीगल ट्रेडिंग के लिए, तो आपको India और नेपाल ये दो नाम याद रखने हैं, ठीक है। तो अभी तो हमने देखा कि टाइगर पॉपुलेशन को क्या-क्या खतरा है, कहाँ पे खतरा है, ठीक है, क्यों खतरा है। अब देखते हैं Project Tiger में क्या-क्या किया गया। देखिए Project Tiger एक क्या है, one of the well publicised wildlife campaign है पूरे वर्ल्ड में, जिसको लॉन्च किया गया था 1973 में, ठीक है। यहाँ पे टाइगर को कंजर्व करने का बात किया गया है और सिर्फ टाइगर को ही कंजर्व नहीं करना है, बल्कि इसके जैसे, इसके जैसे और भी जो बायोटाइप्स है, टाइगर जैसा ही और भी जितना भी एनिमल है उसको भी प्रिजर्व करने का, प्रिजर्व करने पर इक्वल importance दिया गया है इस प्रोजेक्ट में, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि बहुत सारे नेशनल पार्क जैसे कि कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया, Sundarban national park, Bandhavgarh national park, फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, सरिस्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, फिर टाइगर रिजर्व है, Manas tiger reserve, Periyar tiger reserve, ये सब मतलब national park, wildlife sanctuary और टाइगर रिजर्व को इस्टेब्लिश किया गया इस प्रोजेक्ट के तहत, ठीक है। चलिए, तो इतना बात आप ध्यान रखेंगे, इसके ऊपर शॉर्ट नोट लिखने के लिए आता है। चलिए आगे मूव करते हैं। और आजकल जो कंजर्वेशन प्रोजेक्ट जो लॉन्च किया जा रहा है ना, इसका जो फोकस होता है वो सिर्फ Biodiversity पे फोकस करता है, ना कि कुछ ही इसके कंपोनेंट पे। पहले क्या था कि टाइगर को बचाना है तो सिर्फ टाइगर का ही बात किया जाएगा, लेकिन अब टाइगर को अगर कंजर्व करना है तो हम क्या करेंगे, इससे छोटे वाले एनिमल्स, इंसेक्ट भी क्यों ना हो, ठीक है, ये जहाँ पे रहता है वहाँ के प्लांट क्यों ना हो, ठीक है, और भी ऐसे एनिमल्स जो टाइगर पे डिपेंडेंट है, इन सबको कंजर्व करने का बात किया जाता है, ठीक है। मतलब पूरे Biodiversity पे हम फोकस करते हैं। आजकल का कंजर्वेशन प्रोजेक्ट जो है पूरा Biodiversity पे फोकस करता है। और आजकल कई ज़्यादा इंटेंसिव रिसर्च चल रहा है कि हम लोग कैसे कंजर्व कर सकते हैं, ठीक है। इंक्रीजिंगली इवन इंसेक्ट को भी क्या किया जा रहा है, इंक्लूड किया जा रहा है कंजर्वेशन प्लानिंग में, ठीक है। In the notification under Wildlife Act 1980 and 1986, several hundred butterfly, moth, beetles and one dragonfly have been added to the list of protected species. देखिए जो वाइल्ड लाइफ एक्ट आया था 1980 और 1986 में, इसमें जो छोटे-मोटे इंसेक्ट है इन सबको भी जगह मिला है प्रोटेक्टेड स्पीसीज में, ठीक है। और 1991 में तो for the first time plants को भी इंक्लूड किया गया लिस्ट में। सबसे पहले 6 स्पीसीज को ऐड किया गया इस प्रोटेक्टेड स्पीसीज के लिस्ट में, समझे कि नहीं। चलिए, तो इतना बात आप ध्यान रखेंगे इस टॉपिक से।
तो वही यहाँ पे जो एक लिस्ट का जिक्र किया गया था कि all India list of protected species, इसी लिस्ट में इंसेक्ट भी ऐड किया जा रहा है और 1991 में for the first time plant भी ऐड किया गया, ठीक है। चलिए, तो ये टॉपिक क्लियर हो गया, तैयार कर लेंगे। छोटा सा टॉपिक है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है यहाँ से। आगे मूव कर जाते हैं हम लोग का अगला टॉपिक जो कि है types and distribution of forest and wildlife. देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है। तो देखिए हम आपको स्टार्टिंग में ही बताए थे कि हम इस टॉपिक में क्या पढ़ेंगे, टाइप्स, कितने टाइप के Forest रिसोर्सेज है India में वो हम देखेंगे यहाँ पे, और डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्ट्रीब्यूशन यानी किन किन स्टेट्स में कौन सा कौन सा टाइप का Forest पाया जाता है वो चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। यही दो चीज़ हमें इस टॉपिक में स्टडी करना है। तो देखिए India में ज़्यादातर जो Forest और Wildlife रिसोर्स है ना, उसको गवर्नमेंट या तो ओन करती है या फिर मैनेज करती है अलग अलग डिपार्टमेंट के तहत, ठीक है। Forest डिपार्टमेंट है और भी कई सारे जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वो इन सब रिसोर्सेज को ओन और मैनेज करती है, समझे। तो India में जितने भी Forest है उनको इन तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। देखिए जो Forest रिसोर्सेज है उसको क्लासीफाई किया गया है अंडर द फॉलोइंग कैटेगरी। सबसे पहला है रिजर्व Forest, दूसरा है प्रोटेक्टेड Forest और तीसरा नेक्स्ट पेज में दिया हुआ है अनक्लास्ड Forest, ठीक है। चलिए सबका देखते हैं क्या इनके बारे में लिखा हुआ है। India में जितना भी टोटल Forest लैंड है उस टोटल Forest लैंड का आधा से ज़्यादा पार्ट जो है उसको रिजर्व Forest डिक्लेयर किया गया है, समझे। ये पहला बात आप इसका याद रखेंगे। दूसरा, कंजर्वेशन के नज़रिए से अगर हम देखें, अगर हम Forest और Wildlife Resources को कंजर्व करना चाहते हैं तो कंजर्वेशन के नज़रिए से ये रिजर्व Forest सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बहुत रिच रिसोर्सेज पाया जाता है, समझे। दूसरा, तो इस रिजर्व Forest से रिलेटेड आप यही दो पॉइंट याद रखेंगे कि more than half population, half जो Forest लैंड है वो रिजर्व Forest है, और दूसरा कंजर्वेशन के नज़रिए से ये मोस्ट वैल्यूएबल है, ठीक है। चलिए आ जाते हैं प्रोटेक्टेड Forest पे। तो टोटल Forest एरिया का लगभग वन थर्ड, वन थर्ड यानी अप्रॉक्स थर्टी थ्री परसेंट जो Forest है उसको Forest डिपार्टमेंट ने प्रोटेक्टेड Forest डिक्लेयर करके रखा हुआ है, ठीक है। ये पहला बात आप याद रखेंगे। दूसरा, this forest land are protected from any other depletion, यहाँ पे और इसको डिप्लीट नहीं होने दिया जाएगा, ठीक है। इतना बात आप इससे प्रिपेयर कर लेंगे। आ जाइए तीसरे पे जो कि था अनक्लास्ड Forest. इस कैटेगरी में वो सब अदर Forest और वेस्टलैंड आते हैं जो कि गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट इंडिविजुअल्स और कम्युनिटीज़ इसको ओन करके रखे हुए होते हैं, ठीक है। ऐसे Forest अनक्लास्ड Forest में आते हैं, इसमें वेस्टलैंड भी आते हैं।
चलिए, तो इतना ही छोटा-छोटा बात आपको प्रिपेयर कर लेना है इस टॉपिक से। आपको लगेगा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन बहुत क्वेश्चन, बहुत बार इससे क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आपको एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन दिया जाएगा, आपसे बोलेंगे कि classify the types of forest found in India and explain them. Classify भी कीजिए और एक्सप्लेन भी कीजिए। तो आपको इनका नाम तो लिखना ही है, साथ ही साथ इसके अंदर जितना भी बात लिखा हुआ है ये सब बात आपको लिख देना है उसमें, ठीक है। चलिए, तो ये तो हमने पढ़ लिया टाइप्स। अब हम आ जाते हैं किस पे, डिस्ट्रीब्यूशन पे, कि किस किस स्टेट में कैसा कैसा Forest पाया जाता है। देखिए, डिस्ट्रीब्यूशन पे आने से पहले एक छोटा सा पॉइंट और भी है कि ये जो दो कैटेगरी है, एक है रिजर्व Forest का और एक है प्रोटेक्टेड Forest का, इन दोनों को हम लोग परमानेंट Forest भी बोलते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा, ठीक है। इन सब Forest से टिम्बर ऑब्टेन किया जाता है और, और भी जो Forest प्रोडक्ट है उसको ऑब्टेन किया जाता है। और देखिए, और प्रोटेक्टिव रीजन से भी इनको मतलब इंपॉर्टेंट माना जाता है। मध्य प्रदेश एक ऐसा स्टेट है जहाँ पे लार्जेस्ट एरिया है परमानेंट Forest का, मतलब मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा रिजर्व और प्रोटेक्टेड Forest पाया जाता है, क्योंकि इन दोनों को ही तो परमानेंट Forest कहते हैं, ठीक है। इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, आपसे बोलेंगे कि which state has the largest area under permanent forest, तो आपको लिख देना है आंसर मध्य प्रदेश, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखिए, अब बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर कि किस किस स्टेट में कैसा कैसा Forest पाया जाता है। तो जम्मू कश्मीर हो गया, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरला, तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र, यहाँ पे ज़्यादातर एरिया में रिजर्व Forest पाया जाता है, ठीक है। फिर हो अगला है कैटेगरी बिहार का, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, यहाँ पे ज़्यादातर एरिया जो है वहाँ पे प्रोटेक्टेड Forest पाया जाता है, ठीक है। और तीसरा कैटेगरी है north eastern states, parts of Gujarat, यहाँ पे ज़्यादातर जो Forest है वो अनक्लास्ड Forest की कैटेगरी में आते हैं, जिसको लोकल कम्युनिटी मैनेज करते हैं, समझे। तो ये कुछ डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर बात है, आप इसको ध्यान रखिएगा। चलिए, तो इसी के साथ ये टॉपिक भी एंड हो गया। अब आ जाते हैं आखिरी टॉपिक पे इस चैप्टर का, जो कि है Community and Conservation. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि, अ, कम्युनिटी का क्या रोल है कंजर्वेशन करने में, ठीक है। ये जो कंजर्वेशन वर्ड हम तब से बोल रहे हैं, ये जो कंजर्वेशन स्ट्रैटेजी है ये हमारे कंट्री के लिए कोई नया बात नहीं है। हम अक्सर इस बात को इग्नोर करते हैं कि India में जो Forest है ये क्या है, इसको घर माना जाता है कई सारे ट्रेडिशनल कम्युनिटी का, ठीक है। Forest में रहते हैं कई सारे लोग, ठीक है। तो कु-, India के कुछ एरियाज़ में ये देखा गया है कि जो लोकल कम्युनिटी है वो क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल के साथ मिल के क्या कर रहे हैं, कंजर्व कर रहे हैं हैबिटेट्स को, मतलब Forest को कंजर्व कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि लोग गवर्नमेंट ऑफिशियल के लिए भले ही कोई चीज़ नहीं, नहीं हो, लेकिन लोकल कम्युनिटी के लिए तो ये Forest उनका घर है। इनके लिए इनका माइंड में एक बात बैठा हुआ है कि अगर हमें लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव करना है, जीवन चलाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, Forest को कंजर्व करना पड़ेगा। तो ये सोच कर लोकल कम्युनिटी कंजर्व करते हैं Forest को, ठीक है। कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि कहाँ कहाँ पे लोकल कम्युनिटी इन्वॉल्व है। देखिए सबसे पहला है इन सरिस्का टाइगर रिजर्व राजस्थान। यहाँ पे विलेजर्स जो थे वो, अ, माइनिंग के खिलाफ लड़ गए, ठीक है, क्योंकि ये लोग बोल रहे थे कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आप यहाँ पे माइनिंग नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें देखने को मिला कि कैसे लोकल कम्युनिटी पा-, पार्टिसिपेट करते हैं कंजर्वेशन में, ठीक है। कई सारे एरियाज़ में विलेजर्स जो है वो खुद ही हैबिटेट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और एक्सप्लिसिटली रिजेक्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट इन्वॉल्वमेंट, क्योंकि उन्हें पता है गवर्नमेंट ठीक से काम नहीं करेगी, इसलिए वो लोग बोल रहे हैं कि हम लोग खुद यहाँ पे हैबिटेट यानी Forest का कंजर्वेशन करेंगे, ठीक है। एक एग्जाम्पल और दिया गया है, the inhabitants of five villages in the Alwar district of Rajasthan, यहाँ पे बारह सौ हेक्टेयर ऑफ Forest को भैरवदेव डाकव सेंचुरी मतलब इन्होंने घोषित कर दिया है। यहाँ पे इन्होंने, यहाँ के लोगों ने, फाइव विलेजेस के लोगों ने अपना ही रूल्स रेगुलेशन बना रखा है और यहाँ पे किसी को हंटिंग करना अलाउ नहीं है और ये लोग प्रोटेक्ट कर रहे हैं वाइल्ड लाइफ को अगेंस्ट एनी आउटसाइड इंक्रोचमेंट। तो बिना गवर्नमेंट का ही ये लोग अपने तरीके से काम कर रहे हैं, समझ रहे? तो इसको बोलते हैं कंजर्वेशन बाय कम्युनिटी, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, आगे यहाँ पे Sacred Groves के बारे में बताया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट, पढ़ते हैं। देखिए लिखा है कि नेचर वर्शिप जो है ना, ये एक काफ़ी पुराना हमारा बिलीफ रहा है, ट्राइबल बिलीफ रहा है, based on the premise that all creations of nature have to be protected, ठीक है। हमारा ये सोच रहा है कि सभी जो जीव है उनको क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, नेचर को वर्शिप करते हैं, ठीक है। India में ऐसा थॉट चलता है और ऐसे ही बिलीफ के कारण कई सारे जो Forest है उनको प्रिजर्व किया जा चुका है उनके वर्जिन फॉर्म में, मतलब ये Forest काफ़ी प्योर है, इनको कोई टच या फिर कोई हार्म नहीं किया है, ठीक है। तो ऐसे Forest को बोला जा रहा है Sacred Groves, the forest of gods, god and goddesses. मतलब लोग यहाँ पे ये मान के चलते हैं कि जंगल में कौन रहते हैं, भ-, देवी देवताएं रहते हैं, ठीक है। इसलिए ये Forest को एकदम ही टच नहीं किया जाता है, इसको वर्जिन छोड़ दिया जाता है, ठीक है, और प्रिस्टीन यानी प्योर फॉर्म में रहने दिया जाता है, क्योंकि लोग क्या मानते हैं कि इस सब Forest में भगवान रहते हैं, ठीक है। फिर आगे देखिए, दीज मतलब ये जो Sacred Groves है, यहाँ पे पैचेस ऑफ Forest और parts of large forest have been left untouched, इनको कोई टच नहीं करता है, कोई जाता नहीं है by the local people, and any interference with them is banned, इसमें कोई छेड़छाड़ करना किसी को अलाउ नहीं है, ठीक है।
तो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि Sacred Groves का आप डिफाइन कीजिए कि Sacred Groves क्या होता है। बहुत बार आ चुका है ये क्वेश्चन। तो इसका सिंप्लीफाइड फॉर्म आप ये तैयार कर लेंगे कि Sacred Groves क्या है, एक टाइप का नेचर वर्शिप करने का तरीका है जो कि tribal people of India practice करते हैं, ठीक है। ट्राइब्स जो है वो कंसिडर करते हैं Forest को एज गॉड्स एंड गॉडेसेस, ठीक है, इसलिए वो इन्हें प्रिजर्व करते हैं इन देयर प्रिस्टीन यानी प्योर फॉर्म। यहाँ पे किसी भी टाइप का ह्यूमन इंटरफेरेंस बैंड है इन Sacred Groves में। इतना बात आप तैयार कर लेंगे इसके बारे में, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। फिर कुछ सोसाइटीज़ ऐसे हैं जो एक पर्टिकुलर ट्री को क्या करते हैं, रिवियर मतलब रेस्पेक्ट या फिर पूजते हैं, ठीक है। जैसे कि the Mundas and the Santhal of Chota Nagpur region, ये लोग महुआ और कदम्बा ट्री को वर्शिप करते हैं। फिर the tribals of Odisha and Bihar worship tamarind and mango tree during wedding, ठीक है। तो ओडिशा और बिहार के लोग, अ, इमली का पेड़ हो गया या फिर मैंगो आम का पत्ता हो गया, इसको मतलब शुभ माना जाता है शादी या फिर कोई भी पूजा पाठ के दौरान, ठीक है। और हम में से कई सारे लोग पीपल ट्री हो गया, पीपल का पेड़, बनियान पेड़, ठीक है, इनको पूजते हैं, सेक्रेड कंसीडर करते हैं, ठीक है, शनि, शनि भगवान के लिए। चलिए फिर आगे लिखा है कि जो ये जो इंडियन सोसाइटी है ना, यहाँ पे कई सारे कल्चर्स देखने को मिलते हैं और सबका अपना अपना ट्रेडिशनल मेथड्स है नेचर को कंजर्व करने का और एनिमल्स को प्रोटेक्ट करने का, ठीक है। स्प्रिंग्स हो गया, माउंटेन पीक्स, प्लांट, एनिमल, इन सबको क्या किया जाता है, सेक्रेड क्वालिटी, ठीक है, किसी न किसी भगवान से रिलेट किया जाता है और इनको काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखा जाता है। आप ये भी पाए होंगे कि कई सारे टेम्पल्स के आसपास जो मैकैक्स है, लंगूर है, बंदर है, ये सब वहाँ मंडराते रहते हैं, लेकिन लोग इन्हें कोई भी हार्म नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि हम इन्हें सेक्रेड मानते हैं, पवित्र मानते हैं, ठीक है। चलिए, तो इतना बात आप तैयार रखेंगे इस Sacred Groves टॉपिक से। इसके ऊपर क्वेश्चंस, पहला क्वेश्चन तो यही बन जाएगा कि आप Sacred Groves डिफाइन कीजिए, तो ये आप तैयार करेंगे। दूसरा क्वेश्चन इस तरीके से बनेगा, आपको ये लाइन देंगे यहाँ से, बहुत इंपॉर्टेंट। आपसे बोलेंगे कि nature worship and age old tribal belief has preserved several virgin forest in pristine form called sacred groves. Comment on the statement with the help of examples. आप इस पर कमेंट कीजिए एग्जाम्पल्स के, एग्जाम्पल्स का यूज़ करके, ठीक है। तो ये सब बात आप पूरा यहाँ से यहाँ लिखते जाएँगे, सारा बात लिख देंगे, ठीक है। चलिए फिर आगे यहाँ पे अब बताया गया है कुछ मूवमेंट के बारे में, तो दो तीन मूवमेंट यहाँ पे पढ़ेंगे। सबसे पहला है चिपको मूवमेंट, जो कि हिमालय, हिमालयन रीजन का उत्तराखंड जो स्टेट है वहाँ पे ये स्टार्ट हुआ था। इसमें म-, होता क्या था कि जब भी Forest ऑफिशियल ट्री को काटने आते थे तो ये लोग पेड़ को पकड़ के खड़े जाते थे, इसी को चिपको मूवमेंट कहा जाता है। यहाँ पे लोगों ने रेसिस्ट किया डिफॉरेस्टेशन के खिलाफ सेवरल एरियाज़ में, और साथ ही साथ एक और चीज़ यहाँ पे देखने को मिला, कम्युनिटी अफॉरेस्टेशन। जब सब लोग मिल के पेड़ लगाते हैं इसको बोला जाता है community afforestation with indigenous species. वहाँ पे जो स्पेशल टाइप के जो स्पीसीज है, जो खास खास एनिमल और प्लांट जो वहाँ पे ग्रो करते हैं, अगर वो ग्रो किया जाए और सभी लोग अगर मिल के पेड़ लगाए तो ये काफ़ी सक्सेसफुल कैंपेन हो सकता है, ठीक है। वो चीज़ यहाँ पे शो किया गया चिपको मूवमेंट में, ठीक है।
फिर इसके अलावा और देखिए आगे क्या लिखा है, Attempts to revive the traditional conservation methods और developing new methods of ecological farming are now widespread. अब हम लोग क्या कर रहे हैं, रिवाइव कर रहे हैं कि पहले लोग कैसे रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करते थे, कैसे कंजर्व करते थे, और और भी नया नया कौन सा तरीका निकाला जा सकता है जिससे कि हम लोग इकोलॉजिकल फार्मिंग कर सके, ठीक है, नेचर को ध्यान में रख के फार्मिंग कर सके, इस पे उसके ऊपर मतलब काम किया जा रहा है, ठीक है। फिर कुछ ग्रुप्स है, एक होता है फार्मर ग्रुप, एक होता है सिटीजन ग्रुप। फार्मर ग्रुप जैसे कि बीज बचाओ आंदोलन हो गया टेहरी में, ठीक है, और दूसरा है सिटीजन ग्रुप जैसे कि हो गया नवदन्या, ठीक है। यहाँ पे ये दिखाया गया है कि adequate level of diversified crop production, मतलब अलग-अलग टाइप का क्रॉप ग्रो किया जा सकता है without the use of synthetic chemicals, ठीक है, ये पॉसिबल है और इकोनॉमिकली वायबल, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता है और इसको हम लोग बेच के ज़्यादा पैसा कमा भी सकते हैं, ठीक है, वो चीज़ यहाँ पे शो किया गया है, तो ये भी बात आप ध्यान रखेंगे। और ये भी यहाँ पे ध्यान रखें कि ये जो बीज बचाओ आंदोलन है टेहरी में, ये किस स्टेट में है, किस स्टेट में स्टार्ट किया गया था, तो उत्तराखंड में, ठीक है। चलिए आगे अब हम बात करेंगे एक अलग टॉपिक पे जो कि है joint forest management programme, short में JFM प्रोग्राम के बारे में। India में ये प्रोग्राम एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है जिसमें ये दिखाया गया है कि जो लोकल कम्युनिटी है इसको हम लोग इन्वॉल्व करके जो डिग्रेडेड Forest है उसको मैनेज कर सकते हैं और उनको रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। ये प्रोग्राम को फॉर्मली स्टार्ट किया गया था 1988 में, बहुत इंपॉर्टेंट आप तैयार करेंगे। किस स्टेट में, ओडिशा स्टेट में स्टार्ट किया गया था, ठीक है। The first resolution for joint forest management, ठीक है। The JFM depends on the formation of local या फिर village level institutions that undertake protection activity mostly on degraded forest land manage by the forest department. इसमें मेन मतलब इसका एम क्या है, वो सब लैंड जो डिग्रेडेड Forest है, ठीक है, जिसको पहले Forest डिपार्टमेंट मैनेज कर रहा है, अब Forest डिपार्टमेंट के साथ साथ जो लोकल या फिर विलेज लेवल जो इंस्टीट्यूशन है वो भी प्रोटेक्शन एक्टिविटी में पार्ट लेंगे, ठीक है, ये इसका मेन एम है। नाम से ही समझ रहे हैं कि Joint Forest Management, जॉइंट जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की तरफ से Forest डिपार्टमेंट, और जो लोग हैं लोगों की तरफ से लोकल इंस्टीट्यूशन हो गए, जो लोग हो गए खुद, ये दोनों मिल के जॉइंटली Forest को मैनेज करेंगे, ठीक है। किस टाइप के Forest को, तो ये बात याद रखिएगा, डिग्रेडेड Forest को, ठीक है। इन रिटर्न इन लोगों को क्या मिलेगा, तो लोगों को देखिए, in return the members of this community are entitled to intermediary benefits like non timber forest produces. Non timber मतलब लकड़ी को छोड़ के बाकी जंगल से और भी कोई प्रोडक्ट मिलता है, फल हो गया, फूल हो गया, गम्स हो गया, नट्स हो गया, ये सब चीज़। और share in the timber harvest, और लकड़ी भी निकल रहा है उसमें से कुछ शेयर इसको इन, इन मेंबर्स को दिया जाएगा, ठीक है, बाय सक्सेसफुल प्रोटेक्शन। समझेगी नहीं?
तो इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि how has JFM prove to be beneficial in Orissa, JFM कैसे यूजफुल रहा है, तो ये सारा बात आपको लिख देना है। एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि ये जो लोकल कम्युनिटी जो Joint Forest Management में पार्टिसिपेट करते हैं, इन लोकल कम्युनिटी को क्या बेनिफिट मिलता है, तो ये बात आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, ठीक है, कि इनको इंटरमीडिएट बेनिफिट्स मिलता है, जैसे कि like non timber forest produce और शेयर इन टिम्बर हार्वेस्ट, ठीक है। चलिए तब लास्ट यहाँ पे कंक्लूजन दिया हुआ है, देखिए एक बार पढ़ते हैं, सुनिएगा ध्यान से। The clear lesson from the dynamics of both environmental destruction and reconstruction in India is that local community everywhere have to be involved in some kind of nature natural resource management. जो क्लियर लेसन जो हमें यहाँ पे सीखने को मिल रहा है, अभी जो हमने ये पूरा चैप्टर पढ़ा वो यही लेसन मिला कि हमें, हमें क्या करना पड़ेगा, अगर हमें नेचुरल रिसोर्स को मैनेज अगर करना है तो वहाँ पे लोकल कम्युनिटी को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। जब तक लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे, सिर्फ गवर्नमेंट के भरोसे बैठे रहेंगे, तब तक कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। But there is still a long way to go before local community are at the centre stage in decision making. लेकिन आज भी भले ही लोकल कम्युनिटी कितना भी मतलब काम करे, लेकिन जो डिसीजन मेकिंग है उसमें अभी भी लोकल कम्युनिटी बहुत पीछे रह गए हैं, ठीक है। डिसीजन मेकिंग के टाइम पे मतलब इस केस में लोकल कम्युनिटी को और भी मतलब रोल प्ले करना है, ये चीज़ यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। चलिए इसी के साथ ये चैप्टर एंड हो जाता है। देखिए यहाँ पे एक्सरसाइज में क्या-क्या क्वेश्चन है। ये जो एमसीक्यू है ये तो हम कर ही लिए थे पहले। ये क्वेश्चन देखिए, which of the following conservation strategies do not directly involve community participation. किसमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन मतलब लोग पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। JFM में पार्टिसिपेट करते हैं, बीज बचाओ आंदोलन इसमें भी पार्टिसिपेट करते हैं, चिपको मूवमेंट में भी लोग पार्टिसिपेट किए थे। Demarcation of wildlife sanctuary नहीं, ये तो डायरेक्ट गवर्नमेंट ही करती है, इसमें कम्युनिटी पार्टिसिपेशन नहीं होता है। Option number D right answer होगा। क्वेश्चन नंबर 2 पहले ही कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, मैच द फॉलोइंग है, यहाँ पे टाइप्स ऑफ Forest दिया गया है। रिजर्व Forest क्या होता है, तो देखिए अदर Forest एंड वेस्टलैंड, इतना पढ़ते ही समझ गए यह होगा अनक्लास Forest का। Forest are regarded as most valuable as far as conservation concern है, तो मोस्ट वैल्यूएबल रिजर्व Forest होता है। और forest land are protected from any other depletion, protected word से ही समझ में आ रहा है प्रोटेक्टेड Forest है ये, समझे। और बाकी ये सब जो लॉन्ग क्वेश्चन है ये सब ऑलरेडी डिस्कस हो चुका है। चलिए, और जो भी हम चैप्टर क्वेश्चंस इस चैप्टर को पढ़ाते वक्त बोले हैं उस क्वेश्चंस को आप प्रिपेयर कर लेंगे, एक कॉपी में लिख लेंगे। और अगर आपको सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक जगह पे चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट W W W dot cbseguidance web dot com पर जाके देख सकते हैं। हम क्वेश्चन आंसर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उसको जाके प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। तो बस इतना ही है ये चैप्टर। और वीडियो को एंड करने से पहले एक छोटा सा क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क के रूप में रहेगा। ये देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है। आपके मन में जो आंसर आए आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, ठीक है।
चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करते हैं इस चैप्टर के ऊपर आपको और कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपके मन में कोई डाउट या फिर कन्फ्यूज़न रह गया है तो ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा, ठीक है। हम कोशिश करेंगे उसका आंसर देने का। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और एक बार Playlist सेक्शन आप विजिट कीजिए, वहाँ पे आपका मैथ्स हो गया, साइंस हो गया, SST हो गया, इंग्लिश हो गया, इन चारों ही सब्जेक्ट को हम काफ़ी डिटेल वे में पढ़ा के रखे हुए हैं। आप एक बार विजिट कीजिए, आपको ज़रूर वहाँ से हेल्प मिलेगा, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.